मेरे प्यारे मित्रों नमस्कार। आज हम पढ़ रहे हैं lecture number sixty OP Gupta fluid mechanics. तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 296 है। कह रहे the blade of a centrifugal impeller are said to curved forward. Curved हैं आगे की ओर, ठीक। If the motion of impeller blade inlet tip of blade curve in a direction opposite to that, ठीक। ये चार ऑप्शन हैं जो मिलते जुलते हैं। एक्चुअली हमारे पास अगर हम देखें किसी इम्पेलर की बनावट तो उसके जो ब्लेड होते हैं उनमें का एंगल रहता है। वो एंगल के आधार पर तीन प्रकार के ब्लेड होते हैं, ठीक। हम उनको पहले समझ लेते हैं जिससे हमें ऑप्शन को समझना आसान हो जाए। टाइप्स ऑफ, पहला टाइप, दूसरा टाइप है, और ये जो है इनका तीसरा टाइप है, ठीक। डालो हेडिंग, टाइप्स ऑफ इम्पेलर। जो पहला टाइप है वो है कर्व्ड फॉरवर्ड। कर्व्ड है फॉरवर्ड मतलब आगे की ओर, कर्व्ड, कर्व्ड फॉरवर्ड इम्पेलर, ठीक। ध्यान दीजिए, हम अगर किसी पंप के बारे में बात कर रहे हैं, हम तो हम किसी पंप के बारे में बात कर रहे हैं तो हमें मान चल रहे हैं कि पंप जो है वो क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक। पंप की डायरेक्शन है यानी शाफ्ट जो, जो हमारी इम्पेलर की शाफ्ट है वो क्लॉकवाइज मूवमेंट उसमें हो रहा है, इस तरीके से है। हम इसको आगे से देख रहे हैं, ठीक है, फ्रंट से देख रहे हैं, ठीक, ऊपर से नहीं, फ्रंट से देख रहे हैं पंप को सामने से, और घड़ी की तरह इस काम मूवमेंट कर रहा है। क्लियर है? जबकि इसको देखने का जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता है वो यहाँ से होता है। हम इसकी शाफ्ट देखते हैं, क्लियर है बात? शाफ्ट का मूवमेंट कैसा है मोटर के अकॉर्डिंग, वो सब देखते हैं। अभी हम इसको समझने के लिए आपको सामने दिखा रहे हैं। जितने भी पंप हैं हम जब मानते हैं कि उसमें क्लॉकवाइज मूवमेंट हो रहा है, ठीक। अगर इसका डायरेक्शन, इम्पेलर का डायरेक्शन क्या है, इम्पेलर डायरेक्शन जो है क्लॉकवाइज है, Direction of impeller clockwise, ठीक। अगर ब्लेड की डायरेक्शन जो कर्व्ड कर्व हैं, ब्लेड हैं, उनकी डायरेक्शन भी क्लॉकवाइज है तो ऐसे को फॉरवर्ड बोलेंगे। अगर उल्टी है, मतलब इम्पेलर डायरेक्शन तो क्लॉकवाइज है बट ब्लेड की जो एंगल है वो एंटी क्लॉकवाइज है, तो ऐसे इम्पेलर को हम कर्व्ड फॉरवर्ड बैकवर्ड बोलेंगे। और अगर डायरेक्टली नब्बे डिग्री पे हैं, ना क्लॉकवाइज घूमे हुए हैं ना एंटी क्लॉकवाइज, तो हम उनको सिंपल रेडियल ब्लेड बोलेंगे। तो पहला जो टाइप है वो है कर्व्ड फॉरवर्ड इम्पेलर। देखिए इसमें क्या होता है, इसमें जो फॉरवर्ड मतलब आगे की ओर, जैसे क्लॉकवाइज वैसे इस तरीके से। देखो ये जो झुके हुए हैं किस तरफ, ये क्लॉकवाइज झुके हुए हैं, इसलिए इनको हम क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड। अगर हम इनमें एक लाइन बनाएं जो जहाँ जा रहा उसी दिशा में आगे बढ़ाते हैं इसको, ठीक, और उस पॉइंट पे हम इस तरीके से टेंजेंट बनाएं। एक टेंजेंट बनाया है मैंने पहला, और दूसरा मैंने जो कर्व है उस दिशा में इसको आगे बढ़ाया है, तो यहाँ पर जो एंगल मुझे मिला है, इस एंगल को कोई भी केस हो हम बीटा टू ही बोलेंगे। यहाँ पर बीटा टू की वैल्यू मोर देन 90 डिग्री है, यानी भैया अगर कोई हमारा ब्लेड ऐसा है जो फॉरवर्ड कर्व्ड है तो वहाँ पर बीटा टू ये वाला एंगल जो है मोर देन 90 डिग्री होगा, ठीक। दूसरा इसके लिए ख़ास बात क्या है कि अगर ये, अगर ये, आ, अगर ये फॉरवर्ड है तो अगर मैं हेड डेवलप हेड या फिर एच, मान लो आप एच बोलते हो, एच और क्यू, इसमें ग्राफ बनाएं तो ये ग्राफ इस तरीके से जाएगा, यानी ऊपर की ओर जाएगा, क्यू बढ़ेगा, क्यू एच आपस में प्रोपोर्शनल हैं, क्यू बढ़ेगा तो एच भी बढ़ेगा। क्लियर, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। This is the curved forward impeller. क्या होता है, एक लाइन में लिख लो। For centrifugal pump, for centrifugal pump blade facing forward, forward Direction of rotation, rotation clockwise है तो उसी भी, उसी ही दिशा में ये ब्लेड के कर्व भी इस तरीके से हैं। जो डायरेक्शन ऑफ कर्व है, डायरेक्शन ऑफ कर्व ब्लेड है, वो आपका direction of rotation of pump के साथ ही है, उसी दिशा में है। This is the called curved forward. यहाँ पर बीटा टू कितना है, 90 डिग्री से ज़्यादा है, इस वजह से हेड क्यू पे डिपेंड करता है, जैसे जैसे क्यू बढ़ता है हेड बढ़ता जाता है। इस टाइप के पंप में क्यू भी बढ़ेगा और हेड भी बढ़ेगा। ठीक, अगर हमने ऐसा पंप इम्पेलर सेलेक्ट किया है तो। दूसरा जो है वो जस्ट उसका उल्टा है, जिसे हम बोलते हैं curved backward impeller. Curved backward impeller, curved backward impeller. ठीक, अब जो कर्व्ड बैकवर्ड इम्पेलर है वो भी कुछ इस तरीके से होता है, बस उसमें एंगल जो है उल्टा होता है। नीचे देख पा रहे हो आप कि ब्लेड जो हैं वो इस दिशा में इनका कर्व है, इस तरीके से मुड़े हुए हैं, मतलब बैकवर्ड उल्टे। और जो, जो मोटर का रोटेशन है वो क्लॉकवाइज है, यानी मोटर क्लॉकवाइज घूम रहा है तो ब्लेड में जो एंगल है वो एंटी क्लॉकवाइज है, इसलिए इसको हम कर्व्ड बैकवर्ड बोलते हैं। बैकवर्ड मतलब उल्टा। तो लिखो इसके बारे में, ब्लेड फेसिंग यानी ब्लेड का face, facing, blade facing, blade facing backward to direction of rotation of impeller, rotation. ठीक, इसमें कैसे निकालोगे, एक पॉइंट ले लिया आपने, जिधर एक सीधे एक पर टेंजेंट बना लिया पहले, और जिधर एंगल है उस तरीके से एक एंगल बना दिया, तो बीच में जो है बना एंगल वो बीटा टू होगा। सीधे आपको पॉइंट टेंजेंट बनाना है हर जगह सेम, और फिर जिस तरफ, अ, ब्लेड का कर्व है उसको आगे बढ़ा देना है तो बीच में एंगल बन जाएगा। यहाँ पर बीटा टू देख रहे हो आपकी काफ़ी कम है, सिंपल समझना है कि 90 डिग्री से कम है। और यहाँ पर जब आप बनाओगे तो ये ग्राफ सीधी रेखा आएगी क्यू और एच में, यानी यहाँ पर हेड घटेगा क्यू के साथ, इस टाइप में। ठीक, अगर हम मान लें कि इस प्रकार का जो पंप है वो क्यू टू फ्लो देता है सेम किसी हेड पर, और पहले वाले में फॉरवर्ड में क्यू वन फ्लो है, क्यू वन फ्लो है, तो जो बैकवर्ड कंडीशन में होता है, बैकवर्ड कंडीशन में होता है वो किसी भी हेड के लिए क्यू टू की वैल्यू क्यू वन से ज़्यादा होती है। तो सिंपल है कि अगर आपको ज़्यादा फ्लो चाहिए तो ब्लेड का सिलेक्शन करते समय आप बैकवर्ड फ्लो इम्पेलर सेलेक्ट करिए अगर ज़्यादा फ्लो चाहिए, जबकि हेड मुझे कम मिलेगा। ठीक, तो हम अगर ज़्यादा फ्लो कंडीशन में हैं तब मुझे इसको प्रीफर करना चाहिए। किसके रेस्पेक्ट में? फॉरवर्ड के रेस्पेक्ट में। हाई फ्लो, ठीक, और lower pressure, low lower pressure, तब आप इसको प्रीफरेंस दोगे। किसको? बैकवर्ड वाले को। प्रीफर्ड। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तीसरा जो टाइप है वो है रेडियल, जो उनके बीच का है। वो कहता है भाई मुझे कोई मतलब नहीं है, हमारे पास एक सिंपली बोलता है हमारा ब्लेड ना तो आगे झुका होगा ना पीछे झुका होगा, सीधे नब्बे डिग्री होगा। किसके नब्बे डिग्री पे? जो एक्सिस है पंप की, मतलब शाफ्ट है उसके अकॉर्डिंग, जो शाफ्ट पे एंगल बनेगा इसका वो नब्बे डिग्री का बनेगा। आप इसको एक इस तरीके से बनाओ और इसको आगे बढ़ा दो, तो ये एंगल है this is the beta two, again its value equal to ninety degree. यहाँ पर बीटा टू जो होता है वो नाइन्टी डिग्री होता है, और यहाँ पर एच और क्यू में ना बढ़ता है ना घटता है, सीधी रेखा आती है। मतलब जिस, जिस रेशियो में आप क्यू बढ़ाओगे उस रेशियो में एच बढ़ जाएगा। तीसरा टाइप है ये, जिसका नाम है रेडियल ब्लेड। रेडियल ब्लेड मतलब इसमें जो ब्लेड होते हैं वो रेडियस के अलोंग बढ़ते हैं। इनको हम फ्लैट ब्लेड भी कहते हैं, फ्लैट ब्लेड। ठीक, फ्लैट हैं जी, ना तो कर बैकवर्ड, बैकवर्ड कर्व्ड हैं ना फॉरवर्ड कर्व्ड हैं। तो लिखो उसमें blade perpendicular, perpendicular to the axis of rotation. ठीक, एक्सिस रोटेशन से एक परपेंडिकुलर एंगल बनाते हैं।
इस टाइप के स्ट्रक्चर को हम ये बोलते हैं। पिछले बार एग्जाम में एक क्वेश्चन आया था कि अगर मान लो ऐसा कोई ब्लेड है तो पावर और क्यू क्या रिलेशन आएगा फॉरवर्ड के लिए बैकवर्ड के लिए। तो सीधी रेखा जो है वो रेडियल ब्लेड को इंडिकेट करती थी। फॉरवर्ड में देख रहे हो फ्लो कंटिन्यू क्या बढ़ रहा है, तो ये फॉरवर्ड को रिप्रेजेंट करती है, ठीक। और बैकवर्ड में फ्लो ऐसे करके पावर घटती आएगी तो ये बैकवर्ड को रिप्रेजेंट करती है। पावर और क्यू का रिलेशन है जी इन तीनों इम्पेलर के लिए। यहाँ पर नोट लिखो एक पॉइंट, नोट दस रुपये का नोट नहीं है भैया, गरीब आदमी हम, गरीब आदमी हैं, आपको मेहनत करके पढ़ा रहे हैं। अभी दिखाऊँ टाइम आपको, टाइम दिखाता हूँ कितना टाइम है, टाइम कहाँ है, आ जाओ भाई टाइम आ जाओ, टाइम आ जाओ, लो देखो टाइम, देख रहे हो टाइम कितना है, बारह बज के अठारह मिनट रात के, ठीक। सुबह से पढ़ा रहा हूँ, हम आपको पढ़ा सकते हैं सिर्फ, हमारे हाथ में और कुछ नहीं है। मेहनत आपको करनी है, ये मेहनत आने वाले समय में इतिहास में बहुत बड़ा बेनिफिट आपको देगी। हो सकता हम हो या ना हो, मगर मेहनत रहेगी हमेशा। नोट लिखो, direction of curve, direction of curve या curve blade at outlet tip is opposite, opposite from the motion of impeller. This is the backward curved blade. समझ गए? हमारा क्वेश्चन था बहुत सिंपल सा, बट हमने आपको पूरा समझाया, क्योंकि अब आप दस क्वेश्चन आएँगे तो सब कर पाओगे, अब आप इस योग्य बन गए हो। क्वेश्चन सिंपल सा था, the blade of centrifugal impeller are said to be curved forward. Curved forward कब होते हैं ये समझो।
कर्व्ड फॉरवर्ड तब होते हैं जब मोशन के साथ होता है इनका कर्व, ठीक, मोशन के साथ होता है इनका कर्व। पहला option, inlet tip of the blade curve is direction opposite to the that, opposite नहीं होता है, साथ में होता है। Outlet tip of blade curve direction opposite to the that, ठीक, ध्यान रखिए इनलेट टिप ये हो गई और आउटलेट टिप जो हो गई ब्लेड की, जो मैंने बताया आपको यहाँ से, तो ये तो इनलेट, इनलेट टिप हो गई, आउटलेट हो गई, हमें मतलब आउटलेट टिप से है, इनलेट से नहीं है। हमने क्योंकि आपको बताया यहाँ से हम एंगल बनाते हैं, जो खींचते हैं, हमें मतलब है आउटलेट टिप से। इनलेट जहाँ जहाँ वो काट दो। अब बी और डी बचा। आउटलेट टिप, हमें फॉरवर्ड के बारे में बात कर रहा हूँ तो साथ में होनी चाहिए, डायरेक्शन दोनों सेम होनी चाहिए। Outlet tip of blade curve in direction opposite to the, opposite होगी तो ये क्या होगा, जो बैकवर्ड, बैकवर्ड कर्व्ड ब्लेड के बारे में स्टेटमेंट है। और डी देखो, outlet tip of blade toward direction, direct कह रहा है कि outlet tip of the blade is toward the direction of motion of impeller, तो D is the right answer. दो सौ छियानवे का डी सही आंसर है। ठीक, समझ गए पूरा, मज़ा आया। फॉरवर्ड में जो आउटलेट टिप होती है वो की डायरेक्शन वही होती है जो कि इम्पेलर की मूवमेंट की डायरेक्शन, मोशन की डायरेक्शन होती है। चलो क्वेश्चन नंबर 297 देखेंगे। The temperature in isentropic flow, ठीक, लिखो यहाँ पर रिवर्सिबल, रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस का मतलब होता है, रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस का मतलब होता है आइसेंट्रोपिक प्रोसेस, और इस टाइप के फ्लो को हम आइसेंट्रोपिक फ्लो कहते हैं। जी the reversible adiabatic flow, ठीक, क्लियर। इसमें एक टेम्परेचर होता है, इसे बोलते हैं stagnation temperature, stagnation temperature T T से दिखाते हैं, it is a normal temperature, T T stagnation temperature, it is normal temperature. तो 1 प्लस गामा माइनस 1 अपॉन 2 और एम स्क्वायर, ठीक, M is the Mach number. तो यहाँ देख सकते हैं हम जो ट-, इसका टेम्परेचर होता है वो फंक्शन होता है मैक नंबर का। क्वेश्चन नंबर 297 में पहला ऑप्शन कह रहा है does not depend Mach number, दूसरे में क्या depends upon the Mach number only, तो B is the right answer. 297 का बी। क्वेश्चन नंबर 298 देखेंगे।
कह रहे which are the following two quantities when same makes one pipe system equivalent to another pipe system. देखो कोई भी पाइप, ये, ये पाइप इस पाइप के इक्विवेलेंट है, इसका मतलब क्या है, इन दोनों पाइप में क्या हो रहा है, सेम हमें हेड लॉस मिल रहा है, समझे, ये मतलब है। तो क्या वो दो चीज़ें हैं जो इसको ऐसा बन-, बनाती हैं? तो सीधा आंसर है वो दो पैरामीटर हैं, लेंथ और डायमीटर। अगर इसके डायमीटर और लेंथ दोनों के बराबर हैं और मटेरियल क्या है उनका सेम है, तो हमारा हेड लॉस होता है F L V square upon two D G. G same है, देखो जी सेम है काट दो, एफ सेम है, मटेरियल सेम है, इसलिए डी और एल पे डिपेंड करता है, वी बी डिपेंड करता है एरिया पे, मतलब डायमीटर पर। तो अगेन डी और एल दो पैरामीटर हैं, अगर वो दोनों सेम है तो हम बोलते हैं दोनों पाइप आपस में इक्विवेलेंट हैं। पहला option head and discharge same होना चाहिए, नहीं। लेंथ एंड डिस्चार्ज सेम होना चाहिए, नहीं। कैसे होना चाहिए? C, length and diameter. Which of the following two quantities when same makes one pipe system equivalent to another pipe system. ठीक, लेंथ और डायमीटर। मैंने इसका डेरिवेशन आपको करवाया था। क्वेश्चन नंबर 299 देखेंगे। कह रहा है during ageing a fluid carrying pipe, during ageing the fluid carrying pipe क्या होता है? Pipe becomes smoother with use. मतलब अगर कोई पाइप सिस्टम है, कोई पाइप है, उसको बहुत लंबे समय तक हम यूज करते आ रहे हैं, तो ऐसा करने से क्या होगा? पहला ऑप्शन कह रहा है पाइप बिकम स्मूथर, पाइप लगातार स्मूथ होता जाएगा, रफनेस उसकी कम होती जाएगी। या फिर दूसरा ऑप्शन कह रहा है friction factor increase linearly with time. जैसे जैसे हम पाइप यूज करते हैं, आपको मालूम है विद the, with the erosion उसका जो फ्रिक्शन फैक्टर बढ़ता जाता है और वो टाइम के साथ बढ़ता है। This is the right answer. 299 का बी ऑप्शन सही है। क्लियर। इसमें आपको फ्रिक्शन फैक्टर की कहानी समझाते हैं। देखो जैसे जैसे टाइम बढ़ता है, U minus U average upon U star, ठीक, यहाँ पर you flow velocity है, यू एवरेज एवरेज वेलोसिटी है और यू स्टार शियर वेलोसिटी है। ये पता रहना चाहिए आपको खाली। यू स्टार जो है शियर वेलोसिटी है, क्या होता है जो आपको बता चुका हूँ, ठीक। और यू सिंपल फ्लो वेलोसिटी है, फ्लो वेलोसिटी है, और U is the average velocity, एवरेज वेलोसिटी, ठीक है। इसकी वैल्यू क्या होती है five point seven five log base ten Y upon R, जिस पाइप में फ्लो हो रहा है उसका रेडियस है आर, और वाई जो है वो लोकल वैल्यू है जहाँ तक मुझे वैल्यू चाहिए यू की, और थ्री पॉइंट सेवन फाइव, ठीक। यहाँ सॉल्व करें। अच्छा, जो शियर वेलोसिटी होती है वो होती है average velocity under root F by eight, ठीक। F is the friction factor, मतलब डार्सी फ्रिक्शन फैक्टर। अगर हम वाई इक्वल्स टू आर करते हैं तो यू हमारा जो है यू मैक्सिमम के बराबर हो जाता है। तो ऐसे केस में हमारा फॉर्मूला बनता है U maximum minus U bar upon U bar under root F by eight. हमने सब शियर वेलोसिटी की वैल्यू पुट कर दी है थ्री पॉइंट सेवन फाइव या three point seven eight. Value put करेंगे, सॉल्व करने पर ये रिलेशन इसके बीच में आ जाएगा, ठीक। ये रिलेशन यहाँ से महत्वपूर्ण रिलेशन है जो मुझे मिलता है। अगर हम देखें तो U max upon U bar minus one three point seven five upon under root eight और अंडर रूट एफ ऊपर ले लिया। सॉल्व करो, U max U bar equals to one plus one point three three under root F. ये रिलेशन फाइनली निकल के आया। एक लाइन लिखनी है आपको बस यहाँ पर, लिखो as the pipe, as the pipe aged, बूढ़ा होता जाता है, the absolute roughness, absolute roughness increases linearly with time. थोड़ी रफनेस है एक साल बाद, दो साल बाद थोड़ी दोगुनी रफनेस होएगी उसकी विद टाइम, ठीक। यहाँ पर लिखो सो, हम्म, सो proportion relation between maximum velocity and mean velocity in turbulent flow increases. ठीक, जैसे जैसे समय बढ़ेगा रफनेस फैक्टर बढ़ेगा, फ्रिक्शन फैक्टर बढ़ेगा और उसके बढ़ने की वजह से यू मैक्स अपॉन यू बढ़ेगा इस रिलेशन के अकॉर्डिंग। ठीक, मतलब वेलोसिटी बढ़ेगी फ्लूइड में, जैसे टर्बुलेंसी बढ़ेगी। चलिए क्वेश्चन नंबर 300 देखते हैं, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 300। What is the coefficient of contraction, जिसे हम सी सी कहते हैं। If a fluid jet discharging from 50 mm diameter orifice has 40 mm diameter at the vena contracta. Vena contracta का डायमीटर दिया हुआ है और ओरिफिस का डायमीटर दिया हुआ है। कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन मैंने आपको बताया कि दो प्रकार के एरिया का रेशियो होता है, तो लिखिएगा area of jet at vena contracta, vena contracta बटे area of jet at orifice diameter, orifice diameter. Area कैसा pi by pi by four D at vena contracta, इसका square pi by four D at orifice का स्क्वायर। सॉल्व करोगे तो simple D B C upon D naught forty by fifty, value put कर दी दोनों के एम एम में, चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक, यहाँ सॉल्व करो तो पॉइंट एट आएगा, उसका करोगे तो पॉइंट सिक्स फोर आ जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 10 से ज़्यादा बार एग्जाम पूछ चुका डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में। तो भैया A is the right answer, 300 का ए आंसर है। ये था हमारा क्वेश्चन 300 तक का सफ़र, बहुत ही मुश्किल रहा, हमने बहुत प्रयास किया इसके लिए, बट नो प्रॉब्लम। सफ़र तो अक्सर मुश्किल होता है, है ना, मगर सफ़र पे हमें हिम्मत नहीं हारनी है। हमारा जो कंटेंट है सुपर कैप्सूल बहुत सुपर है, इसमें टोटल हमें 26,000 घंटे लगे बनाने में, बट हमने बनाया, छोड़ा नहीं। जो आपसे वादा किया था आप लोग भूल गए, दिक्कतें रहीं, रेवेन्यू कम हुआ, कोर्स कम परचेस हुए, बट हम लगे रहे। हाँ, उसके बाद आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया।
आज OP गुप्ता है, वर्ल्ड पॉपुलर कंटेंट हम बना रहे हैं आपके लिए। बहुत सारे स्टूडेंट देश विदेश से बाहर के उनको हेल्प मिल रही है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम अभी क्या है कि उतने बड़े यूट्यूबर नहीं हैं, उतने बड़े टीचर नहीं हैं, मगर आप लोगों को सपोर्ट बना रहेगा तो हमारी मेहनत जो आप देख रहे हो, जब आप सो जाते हो तब भी हम जग के आपके लिए काम कर रहे होते हैं। चौबीस घंटे हम इंतजार में होते हैं कब आप हमसे क्वेश्चन पूछो। ठीक, ये मेहनत निश्चित ही ब्रह्मांड में कहीं इकट्ठी हो रही होगी और आने वाले समय में एक नहीं सौ, दो सौ, हज़ार, लाखों केमिकल इंजीनियरिंग के बच्चों को हेल्प करेगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।